कभी हामोश बैठोगे कभी कुछ गुंगुनाओगे मैं उतना याद आओगा मुझे जितना भुनाओगे कभी हामोश बैठोगे कभी कुछ गुंगुनाओगे He is exact copy of Jagjit Bhai. Anil ji, आपकी आवाज बहुत मैच काते हैं Jagjit ji के साथ और आप अच्छा भी काते हैं, all the very best. You have a very bright future. आई दोस्तो मिलते हैं बज में घजल में. मैं डॉक्टर निल शर्मा और मैं आपसे मुखातिब हो रहा हूँ. इस्टन स्टेंडर टाइम के हिसाब से 23 तारीक को रात को 9 बजे और इंडियन स्टेंडर टाइम के हिसाब से 24 तारीक को सुबह साड़े 6 बजे. तो इस आरीकरम में हम कुछ चुनिंदा खुबसूरत घजलें आपके सामने पेश करेंगे. तो मिलते हैं बज में गजल. करेंगे आप भी रोया करेंगे आप भी पहरूं इसी तरह अटका कहीं जो आपका दिल भी मेरी तरह रोया करेंगे आप भी नमस्कार सायर्णी, सादर प्रणाम, मैसर्फ, Dr. Dipali Vatr and I am extremely happy to announce that I am going to perform live on the upcoming Kershwar Raag event Bazzme Gazzal on Saturday October 23rd at 9 p.m. EST and Sunday October 24th at 6.30 a.m. EST on Kershwar Raag YouTube channel Hope to see you soon and keep showering your blessings and till then stay safe and stay happy कुल्शन की फकर फूलों से नहीं काटों से भी जीनते होती है फिक्र मोमिन की सदादा की गालित का बयान मीर का रंगे सुखन हो तो गजल होती है सिर्फ अलफाज ही नहीं करते माइने पैदा जजबा एक खिद्मते फन हो तो गजल होती है आईए आप भी अपने जजबे को लेकर आईए बज में गजल में जो की रात शनिवार नौ बजे इस्टन टाइम से कैनड़ और USA में और संदे सुखा सारे छे बजे इंडिया में हो की आपका इंतजार है I'm Monica Adhikwal, a poet from India I'm an academician by profession but a forever poetry lover music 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 रहा है फिर सक्की में नहीं से